दरभंगा एयरपोर्ट के लिए जमीन अधिग्रहण में फंस सकता पेच, मुआवजे की कम दर से किसान असंतुष्ट, किसानों ने डीएम से की लिखित शिकायत। एयरपोर्ट के नए टर्मिनल भवन और रनवे के विस्तार के लिए बिहार सरकार ने 336.76 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी है। इसके लिए सरकार एनएच 57 के किनारे रानीपुर पंचायत के बसुदेवपुर मौजे गांव में 78 एकड़ जमीन अधिग्रहण करने जा रही है। इसमें से 54 एकड़ जमीन पर नया टर्मिनल भवन बनाया जाएगा, जबकि 24 एकड़ जमीन पर रनवे का विस्तार करने की योजना है। एयरपोर्ट को आने वाले समय में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाए जाने की योजना को देखते हुए यहां काम होना है। उधर किसानों ने मुआवजे की रकम कम होने को लेकर असंतोष जताया है। इसके कारण एयरपोर्ट के विस्तार में पेच फंस सकता है।
के लिए अभी तक ये सैन्य हवाई अड्डा था, जो भी छोटा टर्मिनल बना हुआ था या सब सिविल सैन्य हवाई अड्डे पर था। अब सिविल इंक्लेव के लिए जो है सरकार ने 78 एकड़ जमीन के अधिग्रहण के लिए 336.76 करोड़ की राशि कल कैबिनेट से स्वीकृत की है। इसमें बड़ा टर्मिनल बनेगा, जो नाइट लैंडिंग विजन वगैरह है, कैमरा, वो सब सारा चीज़ लगेगा। जो पार्किंग की समस्या है या माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो लिखा है सरकार को, इसको अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा में तब्दील किया जाए, ये सारी व्यवस्था जो है, बड़ा हवाई अड्डा हमारा बनेगा। अभी 2 एयरप्लेन पार्किंग एक साथ हो सकते हैं, उसके बाद दर्जनों एरोप्लेन जो है पार्किंग हो सकते थे, उतर चढ़ सकते हैं। आम जनता को जो वहाँ यात्रियों की समस्या होती है वो समस्या का भी निदान होगा। बड़ा टर्मिनल अब बन सकता है। और एयरपोर्ट जब से बना है तब से आर्थिक समृद्धि मिथिला की बढ़ी है, आर्थिक द्वार खुला है, रोजगार सृजन नए नए हो रहे हैं, रोजगार सृजन हो रहा है, नए लोग, बहुत सारे नए नए व्यापार यहाँ चालू हुए हैं। तो इसके लिए जो है यह मैं माननीय मुख्यमंत्री जी, उप मुख्यमंत्री जी, कैबिनेट के सारे माननीय मंत्री के प्रति कृतज्ञता और आभार प्रकट करना चाहता हूँ कि मिथिला की आप चिंता कर रहे हैं।
कितना एकड़ जमीन लिया गया है?
54 एकड़ का प्रस्तावित है सर।
टोटल 78 एकड़ की बात आ रही है, क्या कहिए?
तो 24 एकड़ पूरब साइड में है, तो वह रनवे विस्तार या नया विद्युतीकरण जैसे हवाई से जहाज गिरेगी उसके लिए जो मैंने आर्यावर्त के माध्यम, न्यूज़ पेपर के माध्यम से देखा। 50 एकड़ के लिए जो प्रस्ताव था वह आवासीय दर पर जमीन का क्लेरिफिकेशन किया गया था, उसका रेट 477 एकड़ लगभग हुआ था। इसका प्रस्ताव राज्य सरकार को दिया गया था। अब किस कारणवश वहाँ उसको स्थगित कर दिया गया। अभी जो वर्तमान में देख रहे हैं 78 एकड़ जमीन जो क्या कहते हैं कि 336 करोड़ रुपया का आवंटन मिला है। हम किसानों को इसकी जानकारी तो नहीं, उन्होंने किस आधार पर इसको तय किया, लेकिन तय तो उस जमीन के क्या कहते हैं कि जो क्लेरिफिकेशन किया जाता है। डीएम साहब इसके सुप्रीम है, वो हम लोगों को देखेंगे, हम लोगों के जो कुछ तकलीफों को उसको बाद में हम अपना व्यक्तिगत बहुत इससे प्रोत्साहित नहीं है।
भारत सरकार और बिहार सरकार के बहुत बड़ा ऐलान है जो रानीपुर पंचायत वासुदेवपुर मौजे में हवाई अड्डा के टर्मिनल बनने जा रहा है। इस किसानों के लिए अधिक से अधिक मुआवजा देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो किसान है जो भूमिहीन हो जाएगा। इसके लिए हम लोग भारत सरकार से अनुरोध करते हैं, बिहार सरकार से अनुरोध करते हैं कि किसानों के सही मुआवजा मिलना चाहिए।
खुशी कितनी है?
खुशी तो बहुत है कि मिथिलांचल के लिए तो और दरभंगा वासी के लिए बहुत अच्छा विकास के काम हो रहा है। इसमें तो हमारे रानीपुर पंचायत के जनता को सभी को खुशी है।
तमाम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें digital news 20।